हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप 1 बैग ऑफ cement का मटेरियल कैसे निकाल सकते हैं, उसकी कैलकुलेशन कैसे करेंगे। यानी कि अगर 1 बैग ऑफ cement का आपको concrete बनाना है तो उसमें आपको sand कितना यूज करना है, aggregate कितना यूज करना है, वाटर कितना यूज करना है, तो वो इस कैलकुलेशन से आपको पता चल जाएगा। तो बहुत ही बेसिक टॉपिक है, लेकिन साइट पे ये काम आता है ये चीज, और कभी-कभी जब हम जाते हैं इंटरव्यू में तभी भी तो उस टाइम भी हमें ये चीज पूछा जाता है। तो हम थ्योरेटिकली कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे मटेरियल रिक्वायर्ड निकालते हैं वो मैं इसमें आपको बताऊंगा। तो गाइस इस वीडियो में आप एंड तक बने रहें। यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जैसे कि जो ग्रेड ऑफ concrete रहता है M twenty, M twenty five, M thirty, तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए ग्रेड ऑफ concrete ले लेता हूँ एम ट्वेंटी फाइव, है ना। इसका जो मिक्स प्रोपोर्शन होता है वो होता है one raise to one raise to two होता है, यानी कि 1 bag of cement, 1 bag of sand and 2 bag of aggregate. ये इसका रेशियो होता है M twenty five grade of concrete का। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको डेंसिटी निकालनी पड़ेगी मटेरियल्स की। तो यहाँ पे मैं पहले लिख देता हूं, यहाँ पे डेंसिटी ऑफ cement. तो डेंसिटी ऑफ cement है 1440 केजी पर एम क्यूब। डेंसिटी की जो यूनिट होती है ना वो केजी पर एम क्यूब होती है। ओके, अभी हम यहां पे लिखेंगे डेंसिटी ऑफ sand. तो ये अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से डेंसिटी ऑफ sand अलग-अलग होता है। तो ये मैं एग्जाम्पल के लिए लिख रहा हूं, आपके इलाके में, आपके एरिया में डेंसिटी ऑफ sand कितनी है उसके हिसाब से आपको इसको सॉल्व करना है। प्रोसीजर सेम रहेगा, थोड़ा थोड़ा आंसर में वेरिएशन हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे डेंसिटी ऑफ sand मैं ले ले रहा हूं 1600 केजी पर एम क्यूब। अब यहां पे मैं ले लेता हूं डेंसिटी ऑफ aggregate. तो डेंसिटी ऑफ aggregate भी जो रहता है ना वो भी अलग-अलग रहता है लोकेशन के हिसाब से। उसका जो रेंज होता है वो 1200 से 1750 तक होता है केजी पर एम क्यूब। तो हम एग्जाम्पल के लिए इन बिटवीन कुछ ले लेते हैं। तो मैं यहां पे ले लेता हूं 1450 केजी पर एम क्यूब। अब हमने डेंसिटी सबका मालूम कर ली है मटेरियल का, इसकी हमें जरूरत पड़ने वाली क्योंकि हमें इसका वेट निकालना है। सबसे पहले हम निकालेंगे volume of 1 bag of cement. Volume निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वेट अपॉन डेंसिटी। तो यहां पे मैं लिख देता हूं formula, वेट अपॉन डेंसिटी। अगर इससे आप करेंगे तो किसी भी चीज का आप वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आ, 1 बैग ऑफ cement का जो वेट होता है वो 50 केजी होता है, है ना, और इसकी डेंसिटी हमने यहाँ पे लिखी है 1440, तो इस, इसका आंसर आ जाएगा 0.035 एम क्यूब। तो ये हमने निकाल लिए volume of 1 bag of cement, ठीक है। अभी हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ sand. तो क्या करेंगे इसके लिए, बहुत ही आसान प्रोसीजर बता रहा हूं आपको। ये जो वॉल्यूम हम निकाले हुए हैं ना, बस इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसके sand के रेशियो से। ये cement है, ये sand है और ये aggregate है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, 0.035, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम sand के रेशियो से। तो sand का रेशियो 1 है तो हम इसको 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आंसर भी यही आने वाला है 0.035 एम क्यूब। तो ये हमने निकाल लिए वॉल्यूम ऑफ sand भी, ओके। अभी हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ aggregate. उसके लिए भी क्या करना है, सेम यही करना है, वॉल्यूम ऑफ जो, वॉल्यूम ऑफ जो cement था उसको मल्टीप्लाई करना है उसके रेशियो से। तो 0.035 इंटू 2, तो इसका आंसर आता है 0.07 एम क्यूब। तो ये हमने निकाल लिए volume of cement, volume of sand, volume of aggregate. अब वॉल्यूम निकल गया तो हम इजीली उसका वेट निकाल सकते हैं। वॉल्यूम इसीलिए निकाले क्योंकि हमें, हमें वेट निकालना है। तो हम निकालते हैं सबसे पहला वेट ऑफ cement, हमें मालूम है 1 बैग ऑफ cement के लिए कर रहे हैं तो 50 केजी रहने वाला है। तो हम निकालेंगे यहाँ पे पहले वेट ऑफ sand. अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो हमको वॉल्यूम ऑफ sand आया है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसके डेंसिटी से, तो हमें वेट ऑफ sand मिल जाएगा। तो कैसा इसका वॉल्यूम ऑफ sand आया था 0.035 और उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे उसके डेंसिटी से, तो sand की डेंसिटी है 1600, तो 1600, यानी कि ये फॉर्मूला का यूज हो रहा है। यानी कि अभी हमें वेट निकालना है तो डेंसिटी को हम इस तरफ मल्टीप्लाई में ले लेंगे तो volume into density equal to weight हो जाएगा। वही हमने यहाँ पे किए है, बहुत ही आसान इजी फॉर्मूला है। तो हम जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें आंसर मिलता है इसका 56 केजी बोलो या फिर लीटर्स बोलो, क्योंकि साइड पे जो फर्मा यूज करते हैं ना वो लीटर में रहता है उसका, तो हम इसको लीटर में ही करते हैं। केजी तो आया, केजी और लीटर एक ही रहता है, तो हम इसको लीटर्स में ही लेंगे, एक ही यूनिट रहेगा साथ में। दूसरा हम निकालेंगे वेट ऑफ aggregate. तो वॉल्यूम ऑफ aggregate आया था 0.07 और उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसके डेंसिटी से, तो इसका आंसर आएगा 101.5 केजी और लीटर। ठीक है, तो हमने निकाल लिए वेट ऑफ सैंड और वेट ऑफ aggregate. अब एक चीज बाकी है वाटर रिक्वायर्ड, तो वो भी हम लिख लेते हैं यहाँ पे कि मतलब अगर 1 बैग ऑफ cement हम बना रहे हैं तो उसमें हमें वाटर कितना मिलाना है कि हम M twenty five grade of concrete achieve कर सके। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि I S code 456 के हिसाब से बताया गया है कि वाटर cement रेशियो हमें लेना रहता है, अगर M twenty five grade of concrete ले रहे हैं तो उसमें हमें लेना है 0.5। तो ये कैसा रहता है वाटर cement रेशियो, यानी कि जैसे कि cement का जो वेट है वो 50 केजी है, है ना, उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 0.5 से, तो इसका आंसर आता है 25 लीटर्स। तो यानी कि आपको आंसर मिल गया कि आपको 25 लीटर आपको वाटर यूज करना है 1 बैग ऑफ cement के लिए, अगर आपको M twenty five grade of concrete चाहिए तो। तो बहुत ही इजी कैलकुलेशन था। तो गाइस आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से आप किसी भी ग्रेड ऑफ concrete का आप 1 बैग ऑफ cement का वैल्यू मटेरियल रिक्वायर्ड निकाल सकते हैं इस कैलकुलेशन के हिसाब से। तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे, और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।